गुड बॉर्निंग सुजेंट्स आम गोईंग तो चप्टर स्टार्स नंबर सेवेंटीन ओफ क्लास एट तो हम अभी तक एस्टरोइड्स के बारे में पढ़ चुके हैं अब उसके बाद आता है मैट्योर्स अंड मैट्योराइट्स क्या होता है बई एट नाइट रात के समय जब आसमान जो तो वो बिलकुल साफ होता है और जो चंदरमा है वो नहीं होता कभ न होगा चंदरमा अम आवश्चा के दिन ठीक है, you may sometimes see bright streaks, तो आपको क्या नज़र आएगा, कुछ bright streaks, bright streaks, मतलब जिनको आप यह कहते हैं, यह तो, मतलब तारा तूट गया है, इस टाइप से, कुछ bright streaks of light, जो है, sky के इंदर आपको नज़र आएगे, these are commonly known as shooting stars, और इनको तूटता हुआ तारा भी कहते हैं, although they are not star, लेकिन यह क्या नहीं होता, तारा नहीं होता यह, they are called meteors, इनको यह कहा जाता है, meteors कहा जाता है, meteors is usually a small object, यह एक छोटी सी वस्तू होती है, that occasionally enter the earth atmosphere, जो occasionally, मतलब कभी कभी earth के atmosphere में, हमारी जो earth है, उसकी atmosphere, atmosphere मतलब जिसमें gases है, चीक है, उसके अंदर enter कर जाती है, फिर क्या बहुत ज्यादा high होती है, और friction की वज़े से, the friction due to the atmosphere, heats it up, friction की वज़े से, बहुत high speed से गिरने की वज़े से, उसके अंदर क्या हो जाता है, heat हो जाती है, मतलब वो गरम हो जाती है, ठीक है, the friction due to the atmosphere, heats it up, जो friction होता है, atmosphere का वो उसको गरम कर देता है, it glows, और heat की वज़े से वो क्या करती है ग्लो करने लगती है चमकने लगती है and evaporates quickly और जल्दी क्या होती है इवैपोरेट हो जाती है मतलब उसका वास भी करन वो हो जाता है that is why the bright streak last for a very short time और इसी जो तूटता हुआ धारा जिसको आप कहते हो ये bright streak होती है वो थोड़े ही समय के लिए होती है short time के ल are large and so they can reach the earth जो meteors होते हैं कुछ वो बहुत जादा कैसे होते हैं large होते हैं बड़े होते हैं and so they can reach the earth और इसी वज़े से वो कहां पहुंच जाते हैं अर्थ में पहुंच जाते हैं before they evaporate completely पूरे तरीके से evaporate होने से पहले the body that reaches the earth जो अर्थ के अंदर जो meteor पहुंचता है उसको कहा जाता है meteorite मतलब वो है क्या meteor है लेकिन बड़ा size होने की वज़े से वो कहां पहुंच गया है अर्थ के atmosphere में पहुंच गया है तो atmosphere में पहुंचने के बाद उस meteor को हम क्या कहते हैं meteorite कहते हैं meteorites help scientists in investigating the nature of materials from which the solar system was formed और meteorites के चीज़ में help करता है scientist की ये चीज़ पता लगान में कि जो नेचर है solar system का जो नेचर है कौन-कौन से material उसके अंदर यूज हो रहे हैं और उनका कैसा nature है उसके बारे में पता लगाने में scientist की help करता है नेक्स टॉपिक है artificial satellites artificial satellites मतलब जो कृत्रे मुपग्रह होते हैं उनके वारे में कृत्रे मुपग्रह कौन से होते हैं वह उपग्रह जो की natural नहीं है प्रागर्थिक नहीं है जिन्हें हम बनाते हैं ठीक है आपने सुना होगा कि हमारे पास बहुत सारे क्या हैं कृत्रे मुपग्रह हैं जो की अर्थ की चारों तरफ घूमते रहते हैं आपको जानकर आश्री होगा कि जो artificial satellite है ठीक है वो कैसे अलग है natural से प्राकर्थिक से वो कैसे अलग है artificial satellite are man-made वो हमारे द्वारा बनाए गए हैं ठीक है they are launched from the earth वो earth से launch किये जाते हैं मतलब हमारी earth का जो surface होते हैं वहां से वो भेजे जाते हैं they revolve around earth वो earth के चारों तरफ घूमते हैं कैसे गूमते हैं much closer than a earth's natural satellite सिर्फ फर्क यह है कि जो natural satellite होता है वो earth से थोड़ी दूरी पर घूमते हैं और ये earth के करीब घूमते हैं पास घूमते हैं ठीक है वो पहला इंडियन सेटलाइट था कृत्रे मुगरा था पहला some other satellites घूमते हैं कुछ और सेटलाइट जो की इंडिया ने बनाए हैं वो क्या है INSET, IRS, Kalpna 1 and EDUCET यह सब सैटलाइट जो है वो आर्टिफिजल सैटलाइट है और यह इंडिया ने बनाए आर्टिफिजल सैटलाइट हाव मैनी प्रैक्टिकल एप्लिकेशन जो आर्टिफिजल सैटलाइट है उनकी बहुत सारे प्रैक्टिकल एप्लिकेशन है मतलब उनको प्रैक्टिकल ही काम किया जाते है त्योरी पढ़ने का उसमें इतना कुछ नहीं है जितना प्रैक्टिकल है वो क्या बताते हैं कि जो मोसम है वो कैसा है ट्रांस्मिटिंग टैलिविजन और रेडियो सिगनल रेडियो सिगनल और टैलिविजन की जो सिगनल होता है उनको भेजते हैं दे आर ओल्सो यूस्ट फोर टैली कॉम्निकेशन जो फोन पर हम बात करते हैं उसके लिए भी वो ही रेस्पॉनसिबल है और रिमोट सेंसिंग और रिमोट सेंसिंग के लिए जैसे टीवी का रिमोट आपने दभाया चल गया यह सब किसपे डिपेंड करता है सैटलाइट पर डिपेंड करता है और दूसरी चीज़ देखे आप ने देखा होगा कि कहीं भी मतलब कोई भी आपके तो जीज़ पहले ही पता चल जाती है ठीक है कुछ अ हो जाये मौझा पर हो कि बीजा है कि ऐसा होने वाला है किस की वज़े सैंटलैट्स की वज़े से क्योंकि इस साटलैट्स आर्थ की चारोरी तरफ सें की वज़े से क्या होता है वो weather जो होता है उसको ठीक तरीके से पहले ही बता देते हैं कि ऐसा weather यहां का होने वाला है I think become के बारे में नहीं बताया जा सकता तो become के बारे में नहीं बताया जा सकता कि सिर्फ यह weather वगेरा के बारे में already बता देते हैं और जो weather के बारे में बताते हैं उसके बारे में पहले जो गवर्मेंट है वो वार्निंग भी दिलवा देती है कि ऐसा यहां का मुसम होने वाला है तो उस जगे को खाली करवा लिया गया है तो इस टाइप से यह किस की वज़े से होता है यह सिर्फ आर्टिफिशल सैटलाइट्स के वज़े से होता है तो इस वोस योर चैप्टर चैप्टर हो गया है कमप्लीट इसके कोस्टन में आपको अल्रडी भेज़ चुकी हूँ तो आट्स अल पर टोड़े थेंक यू